अब नगर निगम के कारे क्या हैं बड़ा सरल है वैसे ही जैसे कि पंचायती राज में हमने पढ़ा चोहत्तरवें संशुधन में जिसके ताहट ये नगरी स्वशासन व्यवस्था का प्राधान किया गया समव्यधानिक बनाए गया उसके द्वारा संस्थाओं के कारे में काफी वृद्धी की गई नगरी संस्थाओं को बहुत सारे काम दिएगा उनको बहुत मजबूत बनाएगा पहला काम नगरी योजनाए इसमें शहरी योजना भी शामिल है और नगरी योजनाए शहरी योजना से ताटपर है शहर के लि की, अंडरग्राउंड केबिलिंग की, ड्रेनेज सिस्टिम की, कम्यूनिटी हॉल की, गार्डन्स की, खेल कुद के लिए, स्टेडियम मैदानों की, स्वास्त केंद्रों की, बस स्टापेज, ऐसे जितने भी प्राउधान हैं, इसके लिए जिम्मेदार है, इसके लिए योजन आए, दूसरा, भूमी का उप्योग, भूमी का विनिमे और भावनों का निर्माण, पता लगाना कि इसके दायरे में कितनी जमीन सरकारी हैं, उन सरकारी जमीनों का हिसाब लेखा जोखा रखना, उन सरकारी जिसे हम नजूल की जमीन कहते हैं, उन सरकारी जमीनों का लेखा जो का हिसाब रखना और उन जमीनों का उपयोग करने का प्राधान करना हो दो कारण से जमीनों का उपयोग आवश्यक होता है पहला कि इसमें कब्जा ना हो यदि जमीनों को ऐसे ही छोड़ दिया जाया ध्यान ना दिया जाया तो असामाजिक तत्व निज तत्व आकर उस प बहुत डिक्कट होती है तो पहला तो इसका काम यह हो जाता है नगर निगम के कि सुनिश्चित करें कि नजूल की जमीनों पर कोई कबजा ना हो दूसरा उसका उपयोग अब उपयोग के दो कारण हो सकते हैं एक तो भवनों के निर्माण के माध्यम से कारियाले आदी इस्थ कि अपने भवन हो जाएं तो किराय से बचेंगे जमीन भी सुरक्षित रहेगे तो किराय वगर बचाने के लिए अपना मद खर्च बचाने के लिए अपने भावनों का निर्माण करना दूसरा भावनों का निर्माण इसलिए भी कि वहां कमर्शल उपयोग के लिए दुका कि निषी आमदनी को बढ़ने के लिए भी, नजूल की जमीन में भवन निर्माण अधी किया जाता है, नगर निगम के दौरा, भवनों का निर्माण, जमीन का विन में ये नगर निगम टैह करता है, कि दौर का गार्डन होगा, तालाब बनाया जा सकता है, किस तरह का होगा चौन्दारी करण कितना होगा बच्चों के लिए प्लेइफील्ड बनायúcाएं किस खितने में कितना बनाया जाका प्रात्मिक शालाएं माधिमिक शालाएं खोली जाया और नगर निगम के skool वी होते हैं सरकारी सरकारी स्कूलों के अलावा सरकारी स्कूल अरसाथ वे स्कूल जो शिक्षा विभाग के तहट आते हैं और नगर निगम के स्कूल वे स्कूल जिसके शिक्षा नगर निगम के मातहट आते हैं तो भूमी का उपयोग उसका विन्मै भवन निर्मान आदी आदी. तीसरा जो इसका कार्य है वो है आर्थिक और सामाजिक विकास की योजना. आर्थिक विकास से ताथपर है दुकाने वगरा खोलना, बजार आदी की विवस्था करना, आप देखते होंगे सबजी बजार के लिए उच्चित विवस्था करने की कोशिश नगर निगम करता रहता है, मचली बजार, ठोग बजार, रीटेल शाप्स, फ्रूट मार्केट, कपड़ा मार्केट, वेजिटेबल मार्केट, होल सेल मार्केट, और अलग-अलग इंडस्ट्री से जुले हुए अलग-अलग तरीके के बजार, इसके लिए भी उच्चित विवस्था करने का दायत्व, और ऐसा करते हुए, लोगों को रोजगार दिलाने का प्रयास करना, लोगों की आर्थे की स्थिते में सुधार लाने का प्रयास करना, ये नगर निगम का कारिक खेतर में आता है. और साथ ही सामाजिक विकास, अर्था सांस्कृतिक मंच, सामाजिक भवन, विबन धर्मों से, विबन जातियों से जुड़ हुए, बड्दों को लेकर समाज में कैसे एक गुरूपता लाएं, एक जुट्टा लाएं, इसके लिए बहुत सारी युज़नाएं बनाना, और उनको लगू करके ये प्रियास करना कि नगर निगम खेत्र के लोगों का सामाजिक विकास हो नगर निगम के कारेक खेत्र कारेक के दाइरे में विबिन तरह के काम है और बड़े महती काम है शहरी व्यवस्था को सुचारू बनाये रखने के लिए नगर निगम को भरसक प्रयास करना होता है और आप पाएंगे के नगर निगम, नगर पालिका आदिये जो संस्थाएं हैं ये हमारे दैनिंद्री जीवन को कितना स्मूथ बनाने का प्रयास करती है इसके कारक्षेतर में अगला बिंदू है सडकें और पल बहुत जगा समाचार पत्र ये छापते रहते हैं कि यहां की सडकों में गढधा है यहां का पल टूटता हुआ नजर आ रहा है जरजर हो रहा है और इसकार एक तरीके से चेतावनी फोर वार्निंग नगर निगम को जाती है जनता के द्वारा तो जाती है समाचार के मध्यम से भी जाती है पार्षिदों का ध्याना कर्शित तो तार फिर सडकों की उचित व्यवस्था रहापुर शहर की बात लें तो गट 15 वर्षों में जो इस तरीके से शहर का विस्थार हुआ है शहर के विस्थार का मतलब है जन संख्या का विस्थार यदि समय पर सडकों की व्यवस्था नहीं की जाती नहीं सडके नहीं बनाई जाती सड़कों की चोड़ाई नहीं बढ़ाई जाती तो आज शहर ट्राफिक जैम की समस्या से बुरी तरह ग्रसित होता लेकिन नगर निगम के अधिकारियों ने पार्शिदों ने इन लोगों ने मिलकर समय समय पर जो योजनाय बनाई शड़क विस्तार की परणाम सुरूप आज राइपूर में ट्राफिक जैम की समस्या काफी कुछ नियंतरत है कुछ खेतर अभी भी हैं जहां पर सड़कों के चोड़ी करण का प्रस्ताव है कुछ दिक्तों के कारण वहाँ पे चौड़ी करण नहीं हो पा रहा है पर नगर निगम ही वह संस्था है जो इसके चौड़ी करण के लिए प्रावधान कर रही है प्रयास कर रही है और वही कर सकती है इसी प्रकार पुल आज रैपर पुलों से पटा हुआ है यही पुल दस बारा साल पहले तक रैपर में पुलों के संख्या मात दो या तीन थी अब आप चारों तरफ पुल पाएंगे चाहेँ वो रिंग रोड हो, आउटर रिंग रोड हो, जी ई रोड हो, शहरों के अंदर की सडके हो इस पुलों के माद्ध हम से क्या प्रियास है? ट्रैफिक जैम को रोकने का एक समय बचाने का ओर्जा बचाने का आदी-आदी और यह सब समय पर नगर निगम के कर्मचारी अधिकारी यदि ना करें तो शहर बड़ा अव्यवस्थित हो जाएगा तो इस पकार सडक और पुलों का निर्मान बहुत आवश्यक कारिक खेत्र में आता है नगर निगम के अगला है घरेलू और द्योगिक और वानजकी प्रियोजन के लिए निमित जल की आप पूरती शहर बढ़ गया पुल बन गया सडकें बन गई लेकिन परियाद पानी की व्यवस्था नहों पे जल की व्यवस्था नहों पहली बात दूसरा शहर बढ़ गया मकान बनाने सडकें बनाने पुल बनाने के लिए पानी की जो जरत पड़ती है उसकी व्यवस्था नहों पानी कि जरद तो हर कारे के लिए होती उद्योग खोले गए उद्योगों में जो पानी लगता है उसकी व्योंस्ताना हो तो क्या होगा ऐसी सिति में नगर निगम की संबंदिश समिती पैनी नजर रखी रहती है पानी की जरॉरतों पर और समय रहते उसका निराकरन करती है उसका हल निकालती है रास्ता निकालती है और पानी के समुचित सप्लाई की व्यवस्था करती है अभी एक योजना जो चल रही है अम्रिजल योजना जो पूरे शहर में और पूरे राज्य में जिसे लागू किया जा रहा है ये भी उसी के पे जल या पानी पहुंचाने के प्रयास के तहत एक प्रबंध है तो इस परकार घरेलू और द्योगे करवानज की उपयोग के लिए निमित जरूरत मन जल की आपूरती उनका अगला कारे हैं इसके बाद अगला लोगस्वास्त स्वच्छता सफाई कूड़ा करकट का प्र विछ के लिए अलग-अलग राजियों में अलग-अलग टाउधान किया गया नगर-निघम अपने-अपने तरीके से कारе करते हैं वहाँ की जरूरतों को और üzerन Cordес को देखते हुए डिली की बात करें तो वहें हैं क्लिनिक खोले गएं कॉलोनियों में 36 गर की बात करें तो यहां पर मोबाइल वेंस की तरह कि जैसी विवस्था भी की गई है और बहुत जगह क्लिनिक खोले गए हैं यह लोक स्वास्ट के मद्दे नजर नगर निगम के द्वारा किये गए प्रयास हैं स्वच्छता और सफाई और कूला करकट इस यह नगर निगम ही है जिसने कूला करकट को रिसाइकल करके उसका दूसरों उप्योग के लिए विवस्था की है रिसाइकल कूला करकट जब रिसाइकल होता है तो उसके बाद जो प्रॉड़क निकलता है उसके कई अन्य सदुप्योग अच्छे उप्योग किया रहे हैं औ और अन्य शहरों में 36 गड़ में कि वहाँ वैंस चल रहे हैं मोबाइल वैंस जो संगीत में तरीके से संगीत के साथ कॉलोनी कॉलोनी जाकर कच्रा एकठा करते हैं और इसके बाद उस सारे कच्रे को एक जगा हज्जारों के संख्या में ऐसी गाड़ियां एक जगा कच्रा डं पकरती है यह वीवस्था भी कौन किया है नगर निगम नहीं किया उसके बाद आपने सड़गों में देखा होगा सफाई होती है सड़गों की राद भर कई जग़ज़ सफाई चलती है सड़गों की बहुत सारी पुरुश और महिलाएं यूनिफॉर्म में रहके इसकी सफाई करते हैं ये वे उस्था भी नगर निगम की है इसके बाद अगनी शमन सेवा फायर सर्विस बहुत ही मत्पूर्ण अंग है नगर निगम के कारिखेत का वरतमान में रैपूर जैसे शहरों में अच्चतीर गड़ के अधिकतर शहरों में फ्लाट सिस्टम नहीं है उतना जहां पे हाई राइजिंग बिल्डिंग्स बनी हूँ लेकिन ऐसे शहरों में जहां Πे हाई राइजिंग加入 बिल्डिंग्स ही जीवन का अंग हो गया है छाहे हो बंबे हो नाकपुर हो पूने हो आधी-ाधी वहां पर ये अगनी शमन यंत्र या अगनी शमन गाड़िया या फाइर सर्विस अत्याोधिक महतपूर्ण हो जाती है लेकिन राइपुर जैसे शहरों में भी बारंबार फायर सर्विस फायर टेंडर जिसे कहते हैं जो लाल गाड़ियां होती है इनकी जुरत जब तब पड़ती है जब आग लग जाती है दुकानों में किसी खेतर में जुगी जोपड़ी में आद याद अब लगती है आग शॉर्ट सर्किट से लगाई जाती है कुछ और बाते होती है वो एक दूसरी समस्या है लेकिन आग के रोकने के लिए आग के विस्तार को रोकने के लिए अग्न शमन यंतरों की वाहन की व्यवस्था बहुत जरूरी है और नगर निगम इस पर विशेज ज निजी स्तर पर भी सरकारी स्तर पर तो है ही निजी स्तर पर भी जो भी अस्पताल, मॉल, सिनेमा हॉल, शॉपिंग सेंटर साधी खुल रहे हैं वहाँ पर संबंधित मालिकों द्वारा उचित व्यवस्था की गई है कि नहीं फायर प्रिवेंशन की ये काम भी नगर निगम का होता है नगर निगम सर्टिफाई करता है कि इस भवन निर्माण में उचित प्रावधान किया गया है कि नहीं किया गया है फायर बचने का बचाने का जिसके लिए बहुत बड़ी टंकी होना आवश्यक है उचित तरीके की पाइपलाइन होना आवश्यक है आधी आधी त परियावरन का स्टनरक्षन और परिस्थितिक पहलूँ की अभी वृद्धी अब ये नगरी वानिकी क्या है नगर में आज चारों तरफ कंस्ट्रक्शन्स हो रहें, निर्माड हो रहें सीमेंट और धूल से बहुत से सारे शहर पटे हुए हैं और परियावरन की दिश्थिति देखा जाये तो रायपूर के बहुत से शहर वर्ल्ल परियावरन इंडेक्स यदि बात करें पॉलुशन इंडेक्स में तो काफी नीचे हूँ दिल्ली की स्थिति तो बहुत ही खराब है ऐसी स्थिति में पहले से ही चेष्टा करके नगर निगम यदी परियाप्त वनों की विवस्था करें शहरों को वना च्छादित कर दें ऐसे पॉकेट्स बनाएं जहां पर ऐसे पेड लगाए जाएं जो परियाप्त ऑक्सीजन देते हूं और साल भर जो हर्याली देते हूं तो शहर के निवासियों को शहर को काफी राहत मिलती है ये काम नगर निगम का है बहुत महत्पूर्ण नगरी वानिकी उसी के तहट आता है परियावरण का सर्रक्षन ये नजर रखना की शहर का परियावरण जो स्तर है वो उचित मानक पर है कि नहीं परियावरण को बचाय रखना सुनिश्चित करना की धूल आदी का असर जनता पर नियूनितम हो और इसलिए सड़कों की धूल की सफाई पौधों का लगाया जाना वाटर कैनन से स्प्रे करना पौधों को लगातार और साथ ही जो निजिस्तर पर जो भवन निर्माण हो रहे हैं वहाँ सुनिश्चित कराना कि भवन निर्मान की प्रक्रिया में धूल न उड़ रही हो, बनाने वाले लोग हरे कपड़े से चारों तरफ उसको ढखे हुए हूँ, ये नगर निगम का कारे है, आप देखते होंगे कि बहुत से जो नाव निर्मित मकान, जो मकान बन रहे हैं, उनमें हरे कपड़े लगाय जाते हैं, उनके निर्मान के दोरान, ताकि तोड़ फोड की प्रक्रिया में और सीमेंट की प्रक्रिया में धूल चारों तरफ न उड़ रही हो, उस वहीं अंदर रुख जाए, तो परियावरन संबंधी मुद्धा बहुत अहम मुद्धा है नगर निगम का, अगला, प्रियाज के कमजोर वर का प्रियाज से क्या मायने हो, जब एक शहरी संख्या होती है, तो निश्चित रूप से एक ऐसी संख्या भी पनप जाती है, जिसे हम मंद बुद्धी कह सकते हैं, मानसिक रूप से मंद स्तर कह सकते हैं, विकलां कह सकते हैं, दुरभागे से ऐसी सं जहां संभव है इनके आमोद प्रमोद की व्यवस्था आदी आदी ये बाल आश्रम वृद्ध आश्रम लड़कियों के लिए हॉस्टल और विभिन जगहों पर जो विकलांग लोग हैं उनके लिए ऊपर चड़ने के लिए रैंप आदी की व्यवस्था भील चेर्स ये सब न हैं जिनकी संख्या बढ़ रही है जहां आए तो नहीं होती निगम का खर्ची होता है लेकिन निगम इसे अपनी जिम्मेदारी मानता हुआ समाज समाजिक उत्थान के लिए समाजिक इस्तर को उचित बनाए रखने के लिए ये काम को बखुभी करता है तो समाज के कमजोर वर्गों का समरक्षन अगला जो इसका कार्य है वह है गंदी बस्तियों में सुधार जब शहर बनते हैं तो एक स्वाभाविक बुराई इसके अंदर आती है जुग्य जोपणियों का पनपना ये जुग्य जोपणियों के पनपने के बहुत से कारण है एक कारण है निर्मा कि बड़े शहरों में घर में काम करने वालों की बहुत जरूरत होती है तो रोजगार की तलाश में गाउं से लोग आके छोटी छोटी जमीन में कहीं पे भी जुग्य जोपण बना कर रहने लगते हैं और इसकार वहां का वातावरन बहुत ही दूशित हो जाता है उनकी जी दलदली इलाका पूरा आप किसी भी शहर के आउटर ख्षेतर में जाएं उसकी पेरिफेरी में जाएं तो आप पाएंगे ऐसे कितने गंदी बस्तियों के जुंड बने हुए हैं और इसके पीछे कारण यही है एम्प्लाइमेंट की खोज में उचले आते हैं तो इनके रहन रहन सहन में सुधार कम से कम बस्तियों में सफाई की विश्था करना नगर निगम के दाएरे में आता है वो प्रियास करें प्रियास करती है कि इन गंदी बस्तियों में किसी तरह की बीमारी महमारी न फैले चाहे वो हैजा हो चेचक हो या कुछ अन्य बिमारिया हो रुके हुए पानी से मलेरियाद ही हो जाता है और वहाँ जो नाले वगर रहते हैं उसमें पानी रुका रहता है शौचाले की व्यवस्था नहीं रहती खुले में शौच के लिए गंदी बस्थियों के लोग जाते हैं तो इस सब के मद्दे नजर सामाजिक व्यवस्था जो है कहीं चर्मरा न जाए इसलिए नगर निगम का अद्दाई तो हो जाता है कि वह गंदी बस्थियों में भी सुधार का उचित प्राउधान करें अगला कार नगरी निर्धनता में कमी ये नगरी निर्धनता के क्या माइने हैं अर्था जो निम्नवर्ग के तबका जो नगर में आ गया है बहुत से कारणों से उनका इस्तर को उठाया जाए उनकी आमदनी बढ़ायने का प्राइस किया जाए अगला बिंदु नगरी सुख सुविधाएं जैसे मैंने आपको बताया उद्ध्यान इसके क्या माइने हो सांस्कृतिक कल्चृरल अक्टिविटीज को बढ़ाने का प्रयास करना विमिन धर्मों से जुड़ हुए सांस्कृतिक आयोजन करवाना उसके लिए बाहर से कलाकारों को बलाना राइपुर में जैसे आप देखते होंगे आदिवासी मेला लगता है और उसमें विदेशी छेत्रों से भी आदिवासी लोगों को बलाकर उनके निर्टिक करक्रम आदिक किये गए ये सांस्कृतिक व्यवस्था इसके साथ ही शैक्षनिक व्यवस्था मैंने आपको बताया नगर निगम के स्कूल खासकर प्राइमरी और मिडल स्कूल निमनस्तर पर बच्चों की संख्या बहुत ज़्यादा है और उनके ड्रॉप आउट की संख्या भी बहुत ज़्यादा है ऐसे बच्चे हजारों की संख्या में हैं जो पांचवी आते आते स्कूल छोड़ देते हैं और अपनी जीविका के लिए मजदूरी करने लगते हैं और इस पकार अशिक्षित रह जाते हैं ऐसे अशिक्षित बच्चे आसामाजिक तट्व के रूप में वदलते हैं आने वाले समय में ऐसे अशिक्षित बच्चे समाज के लिए बोज बन जाते हैं तो ऐसी स्थिति ना आए इसके लिए नगर निगम बारंबार प्रयास करता है कि सभी बच्चें को निष्चित रूप से शिक्षा दी जाए और उसके लिए स्कूलों की विष्था की जाए तो नगर निगम के स्कूल बड़ी संख्या में खोले जाते हैं और इसके अलावा सौंदार ये परक पहलू सौंदार ये परक पहलू से क्या ताज पर है तेली बांधा का तालाव आपने देखा उसे एक तालाव की रूप में छोड़ा जा सकता था साथ तालाव, बुड़ा तालाव उसे एक साथ तालाव बना कर छोड़ा जा सकता था पर नगर नगम यहीं नहीं रुका उसने उसके सौनदरी करण की वियूस्था की और इतनी वियूस्था की है कि शहर का एक खाच्छा का सा वर्ग इन तालामों के आश पास अपना समय गुजारने जाता है शाम को वहां पर पिकनिक मनाने जाता है आदी आदी और ये सौंधरी करण के कई पहलू है चाहे फवारों के रूप में चाहे रंग बिरंगे पेंट के रूप में दिवालों में चाहे छोटे-छोटे भोजन के खाने के स्टॉल खोलने के रूप में आदी आदी और ये स्टॉल भी नगर नगमी खुलवाता है आपने देखा होगा बहुत जगह ऐसे स्टॉल खोलने का पराधान नगर नगम ने रायपुर में किया है अन्नी शहरों में भी किया है तो इस परकार सांस्कृतिक, शैक्षनिक और सौंधरी करण के ध्यान में रखते हुए वो व्यवस्था करती है सडके जो हैं उसको समय समय पर पेंट करना पुलों के नीचे जो खाली स्थान है उस पर कुछ ऐसी व्यवस्था करना कि पुल के नीचे का स्थान एक असामाजिक तत्वों का अड़ा ना बन जाए बलकि वहाँ पर कुछ प्लैंट लग जाएं, पौधे लग जाएं कुछ सौंधरी का ऐसा कुछ रज्य से संबन्दित, रज्य की संस्कृति और कल्चर से संबन्दित कुछ चीज़े वहाँ लगा दी जाएं ये व्यवस्था उसके तहत करता है नगर निगम इसके बाद अगला कारे है तालाब की व्यवस्था बहुत महत्पूर्ण काम किसी समय में रायपूर तालाबों का शहर कहलाता है हजारों तालाब होते थे आज उनकी संख्या घटकर कुछ सौ तक रुख गई है गतकई वर्षों से शासन ये सतत प्रयास कर रहा है शासन से मेरतात पर है नगर निगम और शासन में निश्चित रूप से मंत्राल है नगरी शासन मंत्राल है एक विभाग ही है मंत्र मंदल में जो सरकार की तरफ से नगर निगम पर नियंतरत रखता है नियंतरत रखता है और सुनिश्चित करता है कि नगर निगम अपना कारे बखूबी कर रही हो क्योंकि नगर नगम के कारियों में किसी भी तरह की ढिलाई यदी हुई तो शहर की व्यवस्था पूरी बिगड जाएगी और उसे वापस पट्री में लाने में बहुत महनत लग जाती है तो उसी के मद्दे नजर तालाबों के व्यवस्था अब ये सुनिश्चित किया जा रहा है कि पुराने बचे हुए तालाब अब बचे रहें बचाए जा सकें उनके संख्या में और राख गिरावट ना हो दूसरा ये सुनिश्चित किया जा रहा है कि इन तालाबों का सौंदरी करन किया जाए इनके आसपास केती तरह का कबजा ना हो उसके साथ ही कब्रिस्तान की व्यवस्था शव गाडने की जलाने की व्यवस्था शम्शान घाट, शव दाह, केंद्र, विद्युत, शहदा, आदी की व्यवस्था ये सब नगर निगम का कार है जब शहर बढ़ा, तो मृत्युदर भी उस हदर तक बढ़ती है और ऐसी स्थिते में क्या होगा कोरोना काल में, जब बड़ी तादाद में लोगों की मौत हो रही थी तो उनकी लाशों को जलाने की, दफनाने की समस्या खड़ी हो रही थी और इसलिए नगर निगम द्वारा बनाएंगे शवदा, कई खेत्रों में जो थे वे बड़े काम आए ऐसी स्थिती यहां पर नहीं उपजी की लाशों को छोड़ दिया जाए जैसा की देश के कुछ अनिक खेत्रों में देखा गया और इसका श्रेज आता है नगर निगम की व्यवस्था को स्वशासन प्रणाली की व्यवस्था को और जिसने भी स्वशासन प्रणाली की व्यवस्था की शुरुवात की उसको इसके तो शब्दा, कबरिस्तान, विद्युष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् जो लाशें आ रही हैं उनका भी उसी दिन दाह कर दिया जाए ये संबह हो सकता है विद्युश्यदाह में बड़े शहरों जैसे बंबई दिल्ली आदी में तो विद्युश्यदाह ही हैं और वहाँ एक तरीके से कंपल सरी हो गया है कि सभी लोग जिनकी मौत हो उन्हें विद्युश्यदाग्री ही ले जाए जाए इसके बाद अगली जो व्यवस्था जो नगर निगम को करनी होती है उसके कारिक्षेत्र में हाती है वह है पशु तालाब तथा जानवरों के प्रती क्रूरता को रोकना पश्वों के प्रती जो क्रूरता है चाहे वो स्ट्रीट डॉग्स हो या गाय भेंस बैल आदी हो या दूसरे ऐसे जानवर हो और इनके प्रती जो क्रूरता है चाहे शिकार करना या मार देना ये करना उसको रोकना और इसे रोकने के लिए अब क्या व्यवस्था की जाती है कि नगर निगम अपनी गाड़ियों में इन्हें पकड़ के ले जाता है जो रास्ते में मार्ग में बाधक हैं सड़कों में बैठी रहती गायादी और उनके रख रखाओं के उच्छत पर अस्था करता है दूसरा इन्टी रैबीज के इंजेक्शन भी लगाया जाया है ये नगर निगम का एक दल इस कारे के लिए लगाया जाता है तो इस परकार पशू तलाब और जानवनों के प्रती कूरता को रोकना अगली व्यवस्था जन्म मरढ सांख्षिकी अर्था पंजी करन इस शहर में रोज जितने लोग का जन्म होता है उनका रिकॉर्ड रखना और रिकॉर्ड कार्थ होता है मत्र नवजात का नाम ही नहीं बलकु उसके पूरे परिवार का विस्तार से विवरण और उसके आधार पे जन्म सर्टिफिकेट देना जन्म प्रमान पत्र देना उसी प्रत्यु प्रत् का अधार होता है शवदा ग्रिहों आधी में पहुंची हुई लाशों का ब्यावरा वो नगर निगम पहुंचाता है समय पर और वहां से मृत्वी प्रमाण पत्र जारी हो तो क्योंकि मृत्वी प्रमाण पत्र ना मिलने की स्थिति में किसी तरह का जो इंशूरेंस जिसे हम क कती है डिसीज़्ट का जिनका स्वर्ग जिनका स्वर्गवास हो गया है उनके अकाउंट से पैसा जी निकालने में दिक्क्त होती तो मृत्यू प्रमान पत्र भी बहुत ही आवश्यक है और ये दोनों देने का कारे आधिकारे के सर पर केवल नगर निगम ही करता है और नगर लिगम द्वारा जारी जन में मृत्य प्रमान पत्र ही आधारिक प्रमान पत्र बाने जाते हैं तो इस विकावर्ष ते और इसके लावा बहुत आहम चीज है कि इस आधार पे उस खेत्र की जन संख्या और जन संख्या का जो कंपोनेंट है कितनी महिलाएं हैं कितने किस तर के हैं ये पूरी जानकारी नगर निगम रखता है उसी के आधार पे फुर वह विभिन योजनाय बनाता है उसी के आधार पे रिजर्वेशन भीता होता है आरक्षन भीता होता है जन मरण संख्य की एक अत्याधिक महत्पूर्ण कारे है नगर निगम का अगला काम लोक सुख सुविधाएं अब लोक सुख सुविधाएं और नगरी सुख सुविधाओं में क्या अंतर है नगरी सुख सुविधाओं से संब्द है पार कादी से उद्यान खेलका मैदान सम लेकिन लोग सुक्ष विधाओं में आता है जैसे पथ प्रकाश, सडकों में रोशनी, ये सुनिश्चित करना कि शाम को शहर विद्युत मंडल हो, अन्धकार ना हो, अन्धा लॉइन ओर्डर की समस्या आती है, अपराज बढ़ते हैं, एक्सिलेंट बढ़ते हैं, पारकिंग स्थल की विवस्था करना, बस स्टाप आदी की विवस्था करना, ये सब लोग सुक्ष विधाओं में आता है, और अगला वधशाला और चर्म रोश, शोधन शालाओं का विनी में, वधशाला, अर्थात मौर चूरी, और वधशाला अर्थात जहां जानवरों को भी काटा जाता है पुराने, उनका काम, और अगला कारे राज्य विधान मंडल कानून बना कर उन विश्यों को दे सकती है, जिन पर नगरी संस्थाएं कर लगा सकती है, नगरी संस्थाएं जो हैं, इनके कितने सारे कारे हैं, ये तो हमने देखे, पुल बनाने से लेकर, क्लिनिक और न जाने क्या-क्या, प्रैक्टिकली व्यावारिक दिश्टी से देखा जाये, तो नगर निगम, नगर पालिका, या श्वाशाथ की संस्था, हमारे जीवन के हर आयाम को रोच होती है, प्रभावित करती है, चाहे वो जल हो, चाहे मल हो, चाहे सफाई का हो, जा अखिर इसके लिए पैसा कहां से आता है, और ये पैसा क्या पूरा का पूरा सरकार देती है, यदि सब पैसा सरकार दे, तो जनता अपनी जिम्मेदारी से दूर हो जाएगे, जनता जब स्वेब इन चीजों के लिए पैसा खर्च करती है अपनी जेब से, तो वो इस बात के कि यह शुक्स्विधायां उसे अपने ही पैसे से उपलब्द कराई गई हैं और इसलिए इन शुक्स्विधाओं को ठीक से सजोया जाए तो इसलिए नगर निगम कर लगाती है विबन ने तरह के कर चाहे वो जल कर हो चाहे विद्यूत कर हो चाहे शिक्षा कर हो जिसे सेस भी बोलते हैं चाहे वो पत कर हो पार्किंग कर हो पार्किंग कर टैक्स आधी आधी सिनेमा कर टैक्स हो ये सब कर नगर निगम लगाती है ल उसके लिए आवश्चक है कि राज्य विधान मंदल उसकी जरूरत महसूस करे करों की और उसका प्राउधान करे और नगरी संस्थाओं को कर लगाने का किसी मुद्दे पर इस पश्ट आदेश दे। पारकिंग वगर पे जो टेक्स जो पैसा लिया जाता है बीस रुपए से लेके तीस रुपए तक ये भी कर ही है जो नगर निगम के खाते में जाता है जिससे वो सुनिश्चित करती है कि पारकिंग इस्थाल में उचित तरीके से पारकिंग हो सुनिश्चित करती है कि पारकि खेत्र के में अंतिम कारिक्षेत्र उसके लावा वैसे भी बहुत अन्य भी हैं और इनका काम बढ़ता ही जा रहा है लेकिन आपकी जानकारी के लिए अगला है कि वित्ती स्थितिका पुनर विलोकन करने के लिए वित्त आयोग का गठन जो इन करों के निरधारण निवारण को देखती है शुलक पतकर फीस के शुद्ध आयो और संथानों तता राज के बीच वित्तरन के लिए राज पाल से सिफारिश करती रखती है तो वित्त आयोग का एक बहुत महत्मूर रोल हो जाता है जहां पर क्योंकि वही राज जपाल के सिफारिश करती है इन सब के नगर निगम की आये व्याय पर नियंतरन रखना उसकी शुद्ध आयाधिका ध्यान करना और उस पर अपनी रिपोर्ट प्रतिवेदन देना तो इस परकार हम देखते हैं कि नगर निगम और वैसी महा नगर पालिका नगर पालिका इनके कार बड़े विश्तरित हैं और जै लिखा जाये तो इनके हमारे जीवन, शहरी व्यक्ति के जीवन के हर खेत्र को ये प्रभावित करते हैं। आप अपने घर से निकले नहीं कि आपने नगर निगम की सुविधाओं का उप्योग करना शुरू कर दिया। चाहे वो सड़क के रूप में हो, चाहे स्ट्रीट लाइट के रूप में हो, चाहे सबजी भाठ हाट मार्केट में जाने को रूप में हो, किसी भी रूप में हो, आपने नगर निगम की सुविधाओं लेनी शुरू की है। या आपका खुड का मकान है तो संपत्ति कर, क्योंकि वो भी एक बहुत महत्पूर्ण जरिया हो जाता है नगर नगर की आये का। उसके लावा आप मकान बना रहे हैं तो बनाते समय जो आपने रेट की ढिलाई करवाई, इंटें गिरवाई और इस पकार उस खेतर को कुछ हर्तक नुकसान पहुंचाया, सड़कों को या किनारे को, उसकी भी भरपाई आपको कर के रूप में करनी होती है और भवन निर्म कर, वो अभी नगर निगम को जाता है, इस सब के रेट और दरें तैह, यदि इस पर कर ना लिया जाए, तो लोग मकान बनाते समय कहीं पर भी रेट, इट, गिट्टी वगर गिरा पर चलें और आवागमन को प्रभावित करें, इन सब से बचने के लिए भी नगर निगम इ अनुशंसा के बाद ही लगाय जा सकते हैं, और राज्य पाल की सहमती इसमें बहुत जरूरी है, नगर निगम के बाद हम आते हैं नगर पालिका पर,